Hello students, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं amitosis के बारे में, which is a type of cell division. आपने माइटोसिस सुना होगा, मियोसिस सुना होगा, उसी तरह से amitosis भी है जो कि एक तरह का डिवीजन होता है। तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे आज यहाँ पर। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि amitosis को हम direct cell division भी बोलते हैं, also known as direct cell division. तो नाम से पता चल रहा है यहाँ पे सेल डायरेक्टली डिवाइड कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे कोई प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज कुछ भी नहीं होगा, यहाँ पे सेल डायरेक्टली डिवाइड करेगा, राइट। इसके बाद हम देखते हैं कि जो amitosis है, it was discovered by Remak ने इसको डिस्कवर किया था, साइंटिस्ट का नाम है रीमैक। नेक्स्ट, जो amitosis है, it occurs in unicellular organisms, unicellular organisms में होगा ये, for example bacteria, protozoa etcetera. इसके अलावा amitosis और भी कई जगह पर होता है, जैसे कि डिजीज्ड और ओल्ड सेल में, कोई भी डिजीज्ड सेल है या ओल्ड सेल है उसके अंदर। Next fetal membrane cell, foetus का जो मेम्ब्रेन है उसके अंदर भी हो जाता है। And mammalian cartilage cells, mammalian cartilage cells, okay. तो बेसिकली amitosis जो है वो एक तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का ही मेथड होता है। So it is a method of asexual reproduction. जैसे कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसमें कोई भी प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज नहीं होता, उसी तरह से ये भी एक एसेक्सुअल का ही मोड है, एसेक्सुअल का ही मेथड है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे देखना है कि जो amitosis है उसमें कोई स्पिंडल फाइबर की फॉर्मेशन नहीं होगी, वहाँ पे कोई क्रोमोसोम फॉर्मेशन नहीं होगी, क्रोमेटिन की कंडेंसेशन नहीं होगी और वहाँ पर कोई प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज आपको नहीं दिखाई देगा। वो एक सिंपल सा मेथड है जिसमें सेल डायरेक्टली डिवाइड करके दो डॉटर सेल्स बना रहा है, ठीक है। तो हम इसके फीचर्स लिख लेते हैं यहाँ पर। सो फीचर्स में सबसे पहले आ जाएगा यहाँ पर नो स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन, यहाँ पे कोई स्पिंडल फाइबर नहीं बनते, नो क्रोमैटिन कंडेंसेशन, क्रोमैटिन की कोई कंडेंसेशन नहीं होगी। तो जब क्रोमैटिन की कंडेंसेशन नहीं होगी तो क्रोमैटिन से क्रोमोसोम नहीं बनेंगे, नो डिस्टिंक्ट क्रोमोसोम्स फॉर्मेशन।
ठीक है। एंड लास्ट पॉइंट इज, यहाँ पे कोई प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज या टीलोफेज नहीं होगा। ठीक है, तो किसी भी तरह का यहाँ पे स्पिंडल फाइबर की फॉर्मेशन नहीं होगी, इक्वेटोरियल प्लेट पे क्रोमोसोम्स नहीं आएँगे, क्योंकि क्रोमोसोम बन ही नहीं रहे हैं तो वो आएँगे कहाँ से। ठीक है, तो अब हम देखते हैं ये होता कैसे है प्रोसेस। तो आप लोगों ने बाइनरी फिजन का प्रोसेस पढ़ा हुआ है, बाइनरी फिजन आपने सुना है। तो बाइनरी फिजन जिस तरह से हो रहा है उसी को amitosis भी बोला जाता है। मैंने आपको पहले ही बोला था it is a method of asexual reproduction. तो जिस तरह से बैक्टीरिया बाइनरी फिजन शो करता है उसी को हम amitosis के नाम से भी बोल सकते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पर ये, ये पेरेंट सेल है, parent bacteria, this is the nucleus of parent bacteria. तो सबसे पहले जो पेरेंट बैक्टीरिया है, जब बाइनरी फिजन होता है तो उसके अंदर कैरियोकाइनेसिस होती है। First step is karyokinesis, that is nucleus divide करता है, डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस। तो जो न्यूक्लियस है वो डिवाइड करेगा, एक ही न्यूक्लियस से दो न्यूक्लियस बन रहे हैं। इसी को हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर न्यूक्लियस की इलोंगेशन होती है। क्या होता है? इलोंगेशन। और जो न्यूक्लियस है वो आपको डम्बल शेप जैसा दिखाई देगा, डम्बल शेप जैसा न्यूक्लियस यहाँ पर दिखाई देता है। ओके, उसके बाद क्या होता है, जैसे ही कैरियोकाइनेसिस होगी न्यूक्लियस डिवाइड होगा, उसके बाद होगी cytokinesis, that is division of cytoplasm, इस तरह से। और फाइनली ये दो डॉटर सेल्स में डिवाइड हो जाते हैं, डॉटर सेल। ये न्यूक्लियस इलोंगेट हो चुका है, आधा इसमें आधा इसमें। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे किसी तरह का कोई प्रोफेज नहीं आया है, कोई मेटाफेज नहीं आया है, और दो डॉटर सेल्स बन रहे हैं, डिवीजन हो रहा है, है ना, कोई स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन नहीं है, कोई क्रोमेटिन की कंडेंसेशन नहीं है। तो इसी तरह का जो सिंपल मेथड होता है जिसमें एक पेरेंट सेल दो डॉटर सेल में डिवाइड हो जाता है without the involvement of all these features, spindle fibre formation, chromatin condensation, prophase, metaphase, anaphase, telophase, उस तरह के सिंपल डिवीजन को हम बोलते हैं amitosis. इसीलिए इसका नाम जो direct cell division है वो आपको अब क्लियर हो गया होगा। डायरेक्टली यहाँ पर सेल डिवाइड कर रहा है, किसी तरह का कोई फेजेस का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। So this is all about amitosis. I hope आपको ये सारे जो कॉन्सेप्ट्स मैंने यहाँ बताए हैं वो समझ आ गया होगा। इससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं नीट के अंदर, तो आप इस टॉपिक को ज़रूर पढ़िए, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोज़ यहाँ पे मैं बना के लेकर आती हूँ नीट से रिलेटेड। इसी तरह की वीडियो देखते रहने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी वीडियो आए सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाए। Thank you so much for watching.